दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 90s में हिंदी फिल्मों में कुछ ऐसे खूंखार विलन्स थे जो अपनी एक्टिंग से दर्शकों का दिल जीत लेते थे और काफी अच्छी एक्टिंग करते थे, लेकिन अब वो किस हाल में है और कहां है, तो कुछ ऐसे ही विलन्स के बारे में हम बात करेंगे 90s के। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले बात करते हैं हरीश पटेल के बारे में। तो दोस्तों हरीश पटेल साल उन्नीस सौ तिरासी से फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा है और कई बड़ी छोटी फिल्मों में वो हमें नजर आ चुके हैं। हरीश पटेल का जन्म 5 जुलाई साल उन्नीस सौ तिरपन को मुंबई में हुआ था और उन्होंने 7 साल की उम्र में ही परफॉर्म करना शुरू कर दिया था। हरीश पटेल रामायण में महिला और पुरुष दोनों के किरदारों में हमें नजर आए और उन्हें अपना पहला फिल्मी ब्रेक साल उन्नीस सौ तिरासी में मिला था। हरीश पटेल ने इस समय में अपनी डेब्यू फिल्म मंडी में काम किया था, जिसे श्याम बेनेगल ने बनाया था। इसके बाद उन्होंने मिस्टर इंडिया, बिल्लू बादशाह, मैंने प्यार किया, शोला और शबनम, आंखें और मोहरा में जैसी बढ़िया फिल्मों में काम किया। और साल उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर साल 2008 तक हरीश पटेल ने डायरेक्टर सत्यदेव दुबे के साथ काम किया। उन्नीस सौ पचानवे में उन्हें ऑडिशन नेशनल थिएटर में कदम रखा उन्होंने और नील कमरा नाम के प्ले में नजर आए। थिएटर में हरीश पटेल ने क्लासिकल के साथ मॉडर्न भारतीय और वेस्टर्न लेखकों के लिए प्ले में काम किया। बॉलीवुड में हरीश पटेल ने कई बड़ी फिल्मों जैसे अंदाज अपना अपना, घाता, गुप्त, जब प्यार किसी से होता है, प्यार तो होना ही था, जुबैदा, विनाशक, कई बड़ी फिल्मों में काम किया। हालांकि उन्हें जो पहचान मिली वो मिली साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई फिल्म गुंडा से और मिथुन चक्रवर्ती स्टारर इस फिल्म में हरीश पटेल ने इब्बू हटेला का किरदार निभाया था। उनके डायलॉग मैं हूं इब्बू हटेला, मां मेरी शैतान की बेटी, बाप मेरा शैतान का चेला आज भी दर्शकों को याद है। यह किरदार ही हरीश पटेल की पहचान बन गया था। हरीश पटेल अब मार्वल की फिल्म इंटरनल्स में नजर आने वाले हैं। इस फिल्म में उनके साथ Angelina Jolie, Richard Madden, Kumail Nanjiani, Salma Hayek और कई हॉलीवुड स्टार्स, जो बड़े हॉलीवुड स्टार्स हैं, वो उनके साथ हमें नजर आने वाले हैं। और इस फिल्म का इंतजार फैंस बड़ी बेसब्री से कर रहे हैं। ये फिल्म 5 नवंबर साल 2021 को रिलीज होने वाली है। तो दोस्तों अब अगर बात करें मुकेश ऋषि की, तो मुकेश ऋषि की अगर बात की जाए तो मुकेश ऋषि की गिनती बॉलीवुड के खतरनाक विलेंस में होती रही है। मुकेश ऋषि ने अपनी नकारात्मक भूमिकाओं से ऑडियंस को काफी हद तक प्रभावित किया, लेकिन पिछले कुछ समय से वो बॉलीवुड से दूर हैं। हाल ही के दिनों में उन्हें पंजाबी, तेलुगु, कन्नड़ और भोजपुरी फिल्मों में काम करते देखा गया है। ऐसे में लगता है कि बॉलीवुड ने मुकेश को इन दिनों भुला दिया है। मुकेश ऋषि ने साल 2012 में फिल्म खिलाड़ी सात सौ छियासी में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आशीष आर मोहन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में मुकेश के मुकेश ऋषि के साथ अक्षय कुमार, आसिन और हिमेश रेशमिया हमें अहम किरदार में नजर आए थे। मुकेश ऋषि को पर्दे पर नकारात्मक भूमिका निभाने में उनकी बहुत ही लंबी चौड़ी कदकाठी रही है।
और उसमें वो काफ़ी उनकी मदद भी करती है। सूर्यवंशम, सरफरोश, घातक, बंधन, गुंडा और इंडियन जैसी कई फ़िल्मों में नज़र आ चुके अभिनेता मुकेश ऋषि इन दिनों लखनऊ में है। मुकेश ऋषि ने अपने करियर की शुरुआत जो की थी, वो अपने शुरुआती दिनों में न्यूजीलैंड में रहते थे और वहाँ पे मॉडलिंग भी की है उन्होंने और वो बॉलीवुड में एक्टिंग करने का ख्वाब लेकर न्यूजीलैंड से भारत आए थे। दोस्तों, आपको बता दें कि मुकेश ऋषि इस टाइम 60 साल के हो चुके हैं और इस टाइम मुकेश ऋषि साउथ की फ़िल्मों में दमदार रोल निभा रहे हैं और कुछ हिंदी वेब सीरीज में भी वो काम कर रहे हैं। अब बात करते हैं इशरत अली की। दोस्तों, 90 के दशक में बनने वाली एक्शन फ़िल्मों में ये चेहरा नज़र आ, आ ही जाता था हमें। इनकी जो डायलॉग डिलीवरी कुछ ऐसी होती थी, जब ये शायराना अंदाज में अपना कोई भी डायलॉग बोलते थे तो लगता था मानो कोई शैतान कविता पढ़ने लगा हो। तीन दशक लंबे अपने फिल्मी करियर में इशरत अली ने तकरीबन डेढ़ सौ से भी ज्यादा फ़िल्मों में काम किया है और हिंदी सिनेमा के जो शौकीन हुआ करते थे उनके जहन पर अपनी कभी ना मिटने वाली एक छाप छोड़ने में वो कामयाब रहे हैं। दोस्तों, आपको जानकर यह हैरानी होगी कि अपने दौर के हर बड़े सुपरस्टार के साथ काम करने वाले इशरत अली ने ढेर सारी बी ग्रेड फ़िल्मों में भी काम किया है। इस तरह छोटी बड़ी फ़िल्में मिलाकर इशरत अली ने अपने फिल्मी करियर में लगभग डेढ़ सौ से भी ज्यादा फ़िल्मों में काम किया है। नब्बे के दशक की हर बड़ी फ़िल्म में वो नजर आ जाते थे। डायरेक्टर राम गोपाल वर्मा और बी ग्रेड फ़िल्मों के बड़े डायरेक्टर आर कांति शाह की फ़िल्मों में उन्होंने खूब काम किया है। इशरत अली के करियर की जो प्रमुख फ़िल्मों की बात करें तो वो हमें नजर आए हैं लोफर, लोहा, महाराजा, गुंडा, दादा, कच्चे धागे, चुड़ैल नंबर वन, खौफ, बिच्छू, गदर एक प्रेम कथा और राजधानी एक्सप्रेस जैसी फ़िल्मों में वो हमें नजर आए हैं। और इनकी आखिरी फ़िल्म जो थी वो थी साल 2014 में रिलीज हुई थी प्यार का लाइव शो। इसके बाद से ही वो किसी और फ़िल्मों में नहीं दिखे। कम लोग ही इस बात से वाकिफ होंगे कि इशरत अली ने सब टीवी पर आने वाले शो चिड़ियाघर में भी काम किया था और उस शो में उनको काफी लोगों ने उनकी तारीफ की थी और बहुत सराहा था उनकी एक्टिंग को। चलिए बात कर लेते हैं दीपक शिर्के की। तो दोस्तों, पिछले दौर की हिंदी फ़िल्मों के जो विलन होते थे वो बहुत ही ज्यादा फेमस और लोकप्रिय होते थे। तो दोस्तों, अगर बात की जाए बॉलीवुड फ़िल्मों के खतरनाक विलन्स का रोल निभाने वाले दीपक शिर्के की, तो बॉलीवुड से तो दीपक शिर्के गायब भी हो गए हैं, लेकिन वो मराठी फ़िल्मों में काम करते हमें नजर आए, नजर आते हैं। उनके मुताबिक साठ पैंसठ की उम्र में कई लोग सोचते हैं कि अब लाइफ खत्म हो गई है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये उम्र बहुत ही अलग होती है। इस उम्र के बाद व्यक्ति धीरे-धीरे बचपन की ओर जाने लगता है और जैसी जिंदगी बचपन में जीते हैं वैसे जीना चाहिए। हर पल हर उम्र का बचपन में ही जी सकते हैं। मराठी फिल्म we are Chirkut में उम्र बचपन की और दिल बचपन का दिखाया गया है।
दोस्तों, आपको बता दूं कि दीपक शिर्के को बॉलीवुड में फिल्म तिरंगा ने पहचान दिलाई थी। यह फिल्म साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही ज्यादा सुपरहिट साबित हुई थी। दीपक शिर्के ने इस फिल्म में एक आतंकवादी मास्टरमाइंड प्रलयनाथ प्रलयनाथ गेंडा स्वामी का किरदार निभाया था। इस फिल्म में पॉजिटिव रोल में नाना पाटेकर और राजकुमार ने भी काम किया था। दीपक शिर्के के अभिनय ने इस फिल्म को इस फिल्म में जान डाल दी थी। जो उनकी एक्टिंग थी वो बड़ी दमदार थी और इस टाइम दीपक शिर्के मराठी फिल्मों में काम कर रहे हैं। अब अगर बात करें मोहन जोशी की, तो दोस्तों आपको बता दूं मैं कि मोहन जोशी हिंदी और मराठी फिल्मों में एक जबरदस्त अभिनेता हैं। हिंदी और मराठी दोनों ही फिल्मों में वो जबरदस्त एक्टिंग करते हैं और उन्होंने बॉलीवुड में अपनी एक अलग ही पहचान बनाई है। उन्होंने बॉलीवुड में होगी प्यार की जीत, मां तुझे सलाम, वास्तव, गुंडा और जीत जैसी शानदार फिल्मों में बेहतरीन अभिनय किया और दर्शकों को अपना दीवाना बना लिया। और दोस्तों, मोहन जोशी हिंदी और मराठी फिल्मों में अभी भी एक्टिव है, यानी कि अभी भी वो मराठी और हिंदी फिल्मों में काम कर रहे हैं। हिंदी फिल्म अभी भी हाल ही में साल 2020 में उनकी रिलीज हुई है। अब अगर दोस्तों बात करें रामी रेड्डी की, तो बॉलीवुड में कई खौफनाक विलन हुए जिनका नाम सुनकर ही लड़कियां डर के मारे सहम जाती थी और उन्हीं में से एक हैं बॉलीवुड के खौफनाक विलन गंगासानी रामी रेड्डी। जहां दोस्तों आप सभी को पहले तो ये बता दें कि रामी रेड्डी अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन आज भी उनका खौफ बरकरार है। ये अभिनेता हिंदी और तमिल सिनेमा में अन्ना के नाम से मशहूर था और आज भी लोग इस विलन को अन्ना के नाम से याद करते हैं। अन्ना ने कई हिट फिल्में जैसे दिलवाले, जीवन युद्ध, कालिया, लोहा, किरोध, सोतेले मैं, मैं विलेन बनकर दर्शकों का बहुत ही मनोरंजन किया और अपनी दहशत से खौफ पैदा किया। और रामी रेड्डी अपने खौफनाक अंदाज में आ, फिल्मों में जान जान डाल देते जान डाल देते थे अपने खौफनाक रोल से। और ये बात हम सभी मानते हैं। एक जनवरी साल उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश में चित्तूर डिस्ट्रिक्ट के वायलपाडु में जन्मे रामी रेड्डी ने उस्मानिया विश्वविद्यालय तेलंगाना हैदराबाद से अपनी शिक्षा पूरी की थी और फिल्मों में काम करने से पहले अन्ना एम डेली नामक चैनल में एक पत्रकार के रूप में काम करते थे। और वहीं रामी रेड्डी ने हिंदी फिल्मों में आने से पहले कई तमिल फिल्मों में अपनी अदाकारी के जलवे बिखेरे हैं जो कि काफी पसंद किए गए हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ विलन्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कमेंट में हमें जरूर कीजिएगा। कुछ ऐसे ही चेहरे आपके सामने लेकर आऊंगा जो अभी हमें नजर नहीं आते हैं, उनके बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट में जरूर बताइएगा और इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। THANK you.